तो भाई लोग, हम लोग ना जिसका इंतजार कर रहे थे वुमेन प्रीमियर लीग कब स्टार्ट होगा, जल्दी स्टार्ट हो, वो तो घड़ी आ गई। चार मार्च को पहला मैच खेला जाएगा और जो पहला मैच है ना Gujarat Giants versus Mumbai Indians women's के बीच में खेला जाएगा। दोस्तों दोनों टीमों की आज के मैच की Playing 11 क्या होगी और आप सबको पता है ना ये जो मैच है doctor D Y Patil sport academy Mumbai में खेला जाएगा। तो यहाँ के पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, आज के मैच में कितना स्कोर बन सकता है, यहाँ के मैदान पर क्या वो चेंज होगा या डिफेंड होगा, या फिर दोनों टीमों की जो Playing 11 होगी, पॉसिबल Playing 11 क्या होगी, उसमें से ऐसी कौन सी बैटर है, कौन सी बल्लेबाज है जो यहाँ के मैदान पे सबसे ज्यादा रन ठोकेंगे जिसे हम अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में रख सकें, और दोनों टीमों में ऐसी कौन सी गेंदबाज होंगी जो यहाँ के मैदान पे यहाँ की कंडीशन के हिसाब से बढ़िया गेंदबाजी करके किफायती भी होंगे, सबसे ज्यादा विकेट निकालेंगे, उन, उनको भी है ना हम अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में रख के एक जबरदस्त टीम बना सके। तो भाई लोग फिक्र नोट, आज की वीडियो में हम यही एनालिसिस करेंगे, Pitch Report के बारे में पूरा ए टू जेड जानेंगे और Playing 11 क्या होगी, उसमें से कौन से बल्लेबाज चलेंगे, कौन से बल्लेबाज ना चल पाएंगे, कौन से गेंदबाज विकेट निकालेंगे, कौन से गेंदबाज को विकेट ना मिलेगा, ए टू जेड सभी चीजों के बारे में जानेंगे, जिससे हम और आप फैंटेसी क्रिकेट की ना एक जबरदस्त टीम बना सकें और आपका भाई आपको एक जबरदस्त टीम बनाकर देगा भी। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है ना? हाँ जी बिल्कुल इंपॉर्टेंट है। तो चलो फिर मैं जल्दी से स्टार्ट कर देता हूँ। तो आप भी ऐसा करो, जल्दी से भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर डालो, क्योंकि आपको पता है मैं कोई हीरो हूँ ना हूँ, कोई सेलिब्रिटी हूँ ना हूँ, मैं तो आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ। सोचो अगर अपने भाई का सपोर्ट आप ना करेंगे, कोई बाहर से आएगा भाई का सपोर्ट करने के लिए ना जी कोई भी ना आएगा। करना क्या भाई सब कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर सकते हैं ना। तो सबसे पहले हम यहाँ पे दोनों टीमों की Playing 11 डिस्कस करते हैं। अगर हम यहाँ पे Gujarat Giants की बात करते हैं, बेथ मूनी के साथ डेलेना हेमलथा ओपन करते नजर आएंगी। तीसरे नंबर की बात करें तो आपको यहाँ पे एस्ला गार्डनर खेलते नजर आएंगे। चौथे नंबर की बात करें हरलीन देओल खेलते नजर आएंगी। पांचवें नंबर की बात करें तो यहाँ पे सोफिया डंकली खेलते नजर आएंगी। छठवें नंबर की बात करें सभी नैनी मेघना खेलती नजर आएंगी। सातवें नंबर पर अश्विनी कुमारी। आठवें नंबर की बात करें स्नेह राणा खेलती नजर आएंगी। नौवें नंबर की बात करें तो जॉर्जिया वेरहम। दसवें नंबर की बात करें मानसी जोशी खेलती नजर आएंगे और ग्यारहवें नंबर की बात करें तो मोनिका पटेल। तो दोस्तों ये हो सकती है Gujarat Giants की इस मैच की पॉसिबल Playing 11। में दोस्तों अगर हम यहाँ पे इंडिया वुमेन्स की बात करें तो हेली मैथ्यूज की जगह पे यस्तिका भाटिया ओपन करती नजर आ सकती है। तीसरे नंबर की बात करें तो अमनजोत कौर खेलती नजर आएंगी। पांचवें नंबर की बात करें तो हरमनप्रीत कौर जो कि कप्तान होगी। अगर हम यहाँ पे बात करें पांचवें नंबर की तो नेटाली स्काइबर ब्रंट खेलती नजर आएंगी। छठवें नंबर की बात करें तो एमलिया कर। सातवें नंबर की बात करें तो पूजा वस्त्राकर खेलती नजर आएंगी। आठवें नंबर की बात करें तो हुमैरा काजी खेलती नजर आएंगी। नौवें नंबर की बात करें ऐसी ओंग। दसवें नंबर की बात करें तो साइका इसहाक और ग्यारहवें नंबर की बात करें तो सोनम यादव खेलती नजर आएंगे। तो भाई लोग ये हो सकती है मुंबई इंडियंस वुमेन्स की इस मैच की पॉसिबल Playing 11। देखो पहला पहला मैच है दोनों टीमों का, तो Playing 11 थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकती है। जो फाइनल Playing 11 होगी ना, मैच स्टार्ट होने के दो से ढाई घंटे या तीन घंटे पहले आपको मेरे Telegram पे मिल जाएगी। तो मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। जिन लोगों ने मेरा Telegram पहले से ज्वाइन किया है ना, वो काफी ज्यादा फायदे में, काफी ज्यादा मजे में है।
अगर भाई लोग आपको भी सभी मैचों में फ़ायदे में रहना, सभी मैचों में फ़ायदे में रहना है तो मेरा Telegram ज्वाइन कर डालें। बस एक चीज़ का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ही ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना ले गए, इसलिए इधर उधर और कैसे ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। आपको मेरे Telegram पे मैच स्टार्ट होने से पहले Playing 11 मिल जाएगी, फंटेसी क्रिकेट की ज़बरदस्ती में मिलती है, तो जरूर ज्वाइन करें। तो अब हम जानते हैं दोनों टीमों की Playing 11 आगे ना, अब हम जानते हैं इसमें से कौन सी ऐसे बेटर हैं जो सबसे ज़्यादा रन बनाएंगी, कौन से ऐसे गेंदबाज है सबसे ज़्यादा विकेट निकालेंगे। लेकिन उससे पहले ना थोड़ा सा पिच का बिहेवियर जान लेते हैं, कंडीशन जान लेते हैं और जानते हैं यहाँ पे जो अभी तक मैचेस खेले गए उन मैचों की कहानी क्या है और उन मैचों की कहानी के हिसाब से जो आज का मैच है इसकी कहानी क्या हो सकती है। तो भाई लोग doctor D Y Patil sport academy में वुमेन्स टी ट्वेंटी के जो टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैच होते हैं पहली बार खेला जाएगा। लेकिन इंटरनेशनल टी ट्वेंटी की बात करें वुमेन्स का तो दो मैच खेला गया था और दोनों ही मैच में क्या हुआ, टारगेट चेज। मतलब यहाँ के मैदान पर ज़्यादा मैच में क्या होते हैं, टारगेट चेज होते हैं। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन एट्टी, एक सौ अस्सी रन, मतलब यहाँ पे हाई स्कोरिंग मैच होता है, तभी तो एक सौ अस्सी का एवरेज स्कोर है। तो बल्लेबाजों को ज़्यादा रखना है, गेंदबाजों को संभाल संभाल के रखना। फंटेसी क्रिकेट की टीम में वो आगे जाने की किसको रखना किसको नहीं रखना। टारगेट चेज की बात करें तो 172, 172 के नीचे स्कोर बनेगा तो 8 मैच से 10 मैच में क्या हो सकता है, टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 188, 188 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 172 से 188 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना ये बराबरी का है, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। भाई लोग इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 187, जो कि ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के नाम पर है और ये दोस्तों चेज हो गया था, इंडिया वुमेन्स ने चेज कर लिया था। और जो यहाँ के मैदान पर लोएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 172 5 विकेट, ये इंडिया वुमेन्स के नाम पे। आप सोच लो इस मैदान का जो लोएस्ट स्कोर है 172, 172 रन है, तो मतलब यहाँ पे रन बनते हैं। और दोस्तों ये भी जो मैच था ना चेज हो गया था, ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने चेज कर लिया था। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो जो दो मैच खेले गए दोनों ही मैच में 170 से 189 के बीच में स्कोर बना। तो आपको तो समझ में आ गया होगा कि भाई साहब यहाँ पे तो रनों का अंबार लग सकता है। क्यों लग सकता है थोड़ा सा उसे भी जान लो, क्योंकि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ड्राई है। जब ड्राई सरफेस होता है, जब पिच फ्रेश होता है तो बॉल बैट पे काफ़ी ज़्यादा अच्छे से आता है, क्योंकि जो कंडीशन होती है बैटिंग कंडीशन है। और बाउंड्री लेंथ की बात करें तो ये भी मीडियम है ना, बहुत ज़्यादा बड़ी है ना बहुत ज़्यादा छोटी है, तो यहाँ पे आज के मैच में भर भर के रन बन सकते हैं। हेल्प की बात की जब बॉल पुराना हो जाएगा तो थोड़ा बहुत जो स्पिनर्स गेंदबाज है उनको हेल्प करेगा, लेकिन जब यहाँ का पिच पुराना हो जाएगा, पाँच छः सात मैच खेले जा चुके होंगे, तब स्पिनर्स गेंदबाजों को काफी ज्यादा हेल्प करेगा और यहाँ की कंडीशन स्लो हो जाएगी। लेकिन तब की तब की बात है ना, अभी आज की बात करते हैं, आज की मैच की बात करते हैं तो जो भैया आज का पिच है बैटिंग के लिए बढ़िया है, रन यहाँ पे भर भर के बनेंगे, तेज गेंदबाजों को पिटाई होगी, जो तेज गेंदबाज थोड़ा सा ब्रेसन करती है उनको विकेट मिल सकते हैं। जो स्पिनर्स गेंदबाज है जो पुरानी बॉल होने के बाद सटीक लाइन लेंथ से गेंदबाजी करेंगे उनको भी विकेट मिल सकते हैं, नहीं तो कंडीशन बैटिंग है, रन ज़्यादा बनेंगे, इसलिए जो शुरू में बल्लेबाजी करने आएंगी बॉल में शाइनिंग होगी, पिच बिल्कुल फ्रेश होगा तो वो ज़्यादा रन बनाएंगे, तो उनको अपनी टीम में रखना हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करें। बाकी तेज़ गेंदबाजों और स्पिनर्स गेंदबाजों को सोच समझ के अपनी टीम में रखना है। ऐसा करते हैं ना, एक एक प्लेयर के बारे में जानते हैं, फिर मज़ा भी आएगा और समझ में भी आएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर बेथ मूनी की। बेथ मूनी की बात करें तो आप सबको पता है कमाल की विकेट कीपर बल्लेबाज है, जो ज़बरदस्त बल्लेबाजी भी करती हैं और साथ में विकेट कीपिंग करती है, तो वहाँ पे आपको कैच वैच पकड़ के पॉइंट्स भी देंगे। तो मुझे लगता है आज के मैच में चालीस पचास रनों की ताबड़तोड़ पारी खेल सकती है बेथ मूनी, एक आता दो कैच भी पकड़ेंगे तो बढ़िया पॉइंट्स देंगे। तो बेथ मूनी को हमें अपनी टीम में आज के मैच में रखना चाहिए। हेमलता की बात करें तो पहला पहला मैच है, तो आई थिंक दस बारह पंद्रह की पारी खेल पाएंगी, ज़्यादा लंबी पारी ना खेल पाएंगी। तो आई थिंक हेमलता से हमें ना आज के मैच में थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। एस्ला गार्डनर की बात करें तो आप सबको पता ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करती है, चौके छक्के चौके छक्के लगाती रहती है। जब गेंदबाजी करने आती है तो रन भी नहीं देते, विकेट भी निकालती है। तो मुझे लगता है आज के मैच में चालीस पैंतालीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलेंगे। कौन? एस्ला गार्डनर, और गेंदबाजी करने आएंगी, दो तीन विकेट निकालेंगे किफ़ायती होने के साथ साथ। तो एस्ला गार्डनर को हमें अपनी टीम में रखना चाहिए, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना चाहिए किसको? एस्ला गार्डनर को। हरलीन देओल की बात करें तो हरलीन देओल भी काफ़ी ज़्यादा कमाल की बल्लेबाज है। मुझे लगता है आज के मैच में ये भी तीस पैंतीस या चालीस पचास रनों की पारी खेल सकती है। कौन? हरलीन देओल। तो हरलीन देओल को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। सोफिया डंकली की बात करें तो ये भी काफ़ी ज़्यादा कमाल की ऑलराउंडर है, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना ये ज़्यादा लंबी पारी ना खेल पाएंगे, लेकिन बीस पच्चीस की पारी खेलेंगे, वो गेंदबाजी करने आएंगे, एक आता या दो विकेट, ज़्यादा विकेट नहीं मिलेगा लेकिन एक आता दो विकेट निकालेगा, तो मतलब ठीक ठाक पॉइंट सोफिया डैंकली भी हमें आज के मैच में दे सकती हैं। तो आई थिंक हमें इनको भी अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। और एस मेघना की बात करें तो मेघना के लिए भी पहला पहला मैच है, या तो इनकी जो पारी आएगी बढ़िया आएगी या तो बिल्कुल फ्लॉप हो जाएंगी। तो आई थिंक थोड़ा सा रिस्क नहीं लेना चाहिए मेघना को से ना आज के मैच में थोड़ा सा हमें और आपको बच के रहना चाहिए। तो मेघना को आज के मैच में हम नहीं लेते। अश्विनी कुमारी की बात करें तो अश्विनी कुमारी काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड गेंदबाज है, लेकिन मुझे लगता है जिस तरह से यहाँ पे पिच है बल्लेबाजी के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, तो गेंदबाजी में ज़्यादा कुछ ना कर पाएंगे। और दोस्तों थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी करने आएंगे और सामने वाली टीम की जो गेंदबाजी वो भी ठीक ठाक है, तो अश्विनी कुमारी आज के मैच में ज़्यादा कुछ ना कर पाएंगे, ना तो बल्ले से ना गेंद से। तो आई थिंक ना हमें इनसे थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे स्नेह राणा की बात करें तो हो सकता है आपको बल्ले से कुछ ना कर पाए, ऐसे ही सूखा सूखा नजर आए, लेकिन गेंदबाजी बढ़िया करती नजर आएंगे। कौन? स्नेह राणा। तो स्नेह राणा को आज के मैच में हमें अपनी टीम में रखना चाहिए। क्यों? क्योंकि मुझे लगता है ये एक दो विकेट निकालेंगे, इसके अलावा किफ़ायती भी रहेंगे, तीन विकेट भी निकाल सकती हैं और किफ़ायती भी होंगे, तो इन्हें हमें अपनी टीम में रखना चाहिए। जॉर्जिया वेहम की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के लिए बहुत अच्छी गेंदबाजी करती हैं, कमाल की गेंदबाज हैं भी, लेकिन दोस्तों जो यहाँ की कंडीशन है जिस तरह से बैटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है ना, तो जॉर्जिया वेरहम को एक आधा विकेट तो मिल सकता है, लेकिन थोड़ा सा महंगी भी हो सकती है। कौन? जॉर्जिया वेरहम। लेकिन फिर भी अगर हम यहाँ पे देखें तो काफ़ी नाम इनका बड़ा है, तो पहले पहला मैच है तो इनको थोड़ा मौका देना चाहिए। तो मैं तो आई थिंक इनको अपनी टीम में रखूंगा, लेकिन थोड़ा सा मुझे रिस्की लग रहा है, लेकिन मैं फिर भी रखूंगा। चलो देखते हैं क्या होता है। और मानसी जोशी की बात करें तो मुझे लगता है मानसी जोशी आज के मैच में ठीक ठाक गेंदबाजी करेंगे, किफ़ायती रहेंगे, एक आधा विकेट ले जा सकते हैं, विकेट ज़्यादा ना मिलेगा लेकिन किफ़ायती रहेंगे, एक आधा विकेट मिलेगा।
तो आई थिंक अगर दो तीन टीम बना रहे हैं तो मानसी जोशी को भी हमें अपनी टीम में रखना चाहिए। मोनिका पटेल की बात करें तो मुझे लगता है मोनिका पटेल आज के मैच में थोड़ा सा पिट सकती हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ का जो पिच है बैटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, सामने वाली टीम की जो बल्लेबाजी है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की, एक आता गेंदबाज को तो टारगेट करेंगे, तो मुझे लगता है मोनिका पटेल वो हो सकती है। तो मोनिका पटेल को एक आता विकेट तो मिल जाएगा, लेकिन सबसे ज़्यादा महंगी हो सकती है। तो आई थिंक हमें ना इनसे थोड़ा सा आज के मैच में बच के रहना चाहिए। हेली मैथ्यूज की बात करें तो आपको पता है हेली मैथ्यूज वो ऑलराउंडर्स है जो बल्ले और गेंद से हमेशा बढ़िया पॉइंट्स देती है। तो यहाँ का जो पिच है बैटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, मतलब बल्ले से हेली मैथ्यूज रन बनाएंगे। और दोस्तों जब सपाट पिच होगा तो जो इनकी प्रॉपर गेंदबाजी वो थोड़ा सा बिखरेगी, तो हेली मैथ्यूज गेंदबाजी करने आएंगे, तो मे भी वहाँ से एक आता विकेट भी निकालेंगे। तो मतलब तो आपको चालीस पचास या साठ सत्तर की पारी खेलती नजर आएंगी, एक आता दो विकेट लेके जाएंगे। कौन? हेली मैथ्यूज। तो हेली मैथ्यूज को ना हमें आज के मैच में अपनी टीम में रखना चाहिए। यास्तिका भाटिया की बात करें तो हमेशा बढ़िया बल्लेबाजी करती है, जब जब इनको मौका मिला साथ में विकेट कीपिंग करती हैं, तो एक आता दो कैच पकड़ने के भी चांस होंगे इनके, और पारी भी बीस पच्चीस तीस रनों की खेल सकती। कौन? यास्तिका भाटिया। तो यास्तिका भाटिया को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में रखना चाहिए। अमनजोत कौर की बात करें तो नई लड़की है, टैलेंटेड है, तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा आज के मैच में नहीं फंस सकती, क्योंकि जो सामने वाली टीम की गेंदबाजी वो ठीक ठाक है, मानता हूँ पिच बल्लेबाजी के लिए बेहतर है, लेकिन अमनजोत कौर थोड़ा सा फंस सकती हैं, तो आई थिंक हमें ना इनसे थोड़ा सा बच के रहना चाहिए। हरमनप्रीत कौर की बात करें तो यहाँ के मैदान पर जो इनका रिकॉर्ड है, जो इंटरनेशनल मैचेस खेले उसमें काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस करी है, रन भी बनाए हैं, और जिस तरह से वो फॉर्म में है ना, और यहाँ का जो पीछे बैटिंग के लिए, तो मुझे लगता है हरमनप्रीत कौर को रोकना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा। साठ सत्तर या अस्सी की पारी खेल सकती हैं कौर, तो इनको अपनी टीम में रखना और हो सके तो इनको कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी करना है। नेट स्काइवर ब्रंट की बात करें तो ये भी काफ़ी ज़्यादा कमाल के ऑलराउंडर है, आज के मैच में काफ़ी ज़बरदस्त आपको पॉइंट्स देंगे, मतलब आपको तीस पैंतीस चालीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलते हुए दिखेंगे, क्योंकि जिस तरह से यहाँ का पिच बैटिंग के लिए काफ़ी बढ़िया है तो इनको रोकना थोड़ा सा मुश्किल होगा और गेंदबाजी करने आएंगे, हो सकता है वहाँ पे इनको थोड़ा सा रन पड़ जाए, लेकिन एक आता दो विकेट निकाल के लेके जाएंगे। कौन? नेट स्काइवर ब्रंट। तो इनको भी अपनी टीम में रखना है और हो सके दो तीन टीम बना रहे हैं तो इनको भी किसी टीम में कैप्टन एंड वाइस कैप्टन करना है। किसको? नेट स्काइबर ब्रंट को। एमलिया केर की बात करें तो एमलिया केर भी कमाल की ऑलराउंडर्स हैं, लेकिन मुझे लगता है परफॉर्मेंस तो ठीक ठाक होगी, लेकिन आउटस्टैंडिंग या जबरदस्त ना होंगे, मतलब पंद्रह बीस रन की पारी खेलेंगे, एक आता दो विकेट लेकर जाएंगे। तो दो तीन टीम बना रहे हैं तो इनको भी रख सकते हैं। अगर एक टीम बना रहे हैं तो आप रख भी सकते हैं, नहीं भी रख सकते, लेकिन दो तीन टीम बना रहे हैं तो एमलिया कर को अपनी टीम में जरूर जगह दें। पूजा वस्त्राकर की बात करें तो पूजा वस्त्राकर इंडिया के लिए हमेशा बढ़िया गेंदबाजी करती है, लेकिन दोस्तों यहाँ का जो पिच है वो बैटिंग के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सपाट पिच है अभी के लिए, तो पूजा थोड़ा सा स्ट्रगल करती नजर आएंगे, लेकिन फिर भी मुझे लगता है एक आता दो हो सकता है रन पड़ जाए, लेकिन एक आता दो या तीन विकेट निकाल लेंगे, तो पूजा को भी हमें आज के मैच में अपनी टीम में जगह देनी चाहिए। हुमैरा काजी की बात करें तो आजकल सोशल मीडिया पे या इधर उधर मतलब जो थोड़ा सा क्रिकेट को फॉलो करते हो इनका नाम सुना होगा किसका, हुमैरा काजी का, मतलब ठीक ठाक गेंदबाजी करके जाती हैं जहां भी खेलती हैं, तो मुझे लगता है ना इस चीज़ का फायदा उठाएंगे। हो सकता है इनको हुमैरा काजी को भी रन पड़ जाए, लेकिन एक आता दो या तीन विकेट निकाल सकती है, तो हुमैरा काजी को भी हमें अगर दो तीन टीम बना रहे हैं या एक आता टीम बना रहे हैं तो इनको अपनी टीम में जगह दे सकते हैं। बाकी एजी वोंग की बात करें तो बढ़िया गेंदबाजी, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में ना थोड़ा सा महंगी होंगे, विकेट एक आधा मिल सकता है लेकिन थोड़ा सा महंगी साबित होंगे। तो I think ना इनसे थोड़ा सा हमें आज के मैच में बच के रहना चाहिए, क्योंकि पिच बैटिंग के लिए बढ़िया है और सामने टीम की बल्लेबाजी ठीक ठाक है। तो एजी वोंग को थोड़ी सी पिटाई हो सकती है, तो इनसे आज के मैच में थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। हाँ विकेट एक आधा मिल जाएगा लेकिन थोड़ा सा महंगी होंगे, तो इनसे थोड़ा सा बच के रहें। साइका इसहाक की बात करें तो साइका इसहाक को मुझे लगता है एक आधा विकेट तो मिल जाएगा, लेकिन इनकी भी थोड़ा सा पिटाई हो सकती है इसहाक साहब की। तो I think इसहाक से ना आ, थोड़ा सा बच के रहना चाहिए, क्योंकि ये बहन हमारी जो है ना वो टैलेंटेड तो है, लेकिन होता है ना कि पहला पहला मैच थोड़ा सा नशे चलना ये ना वो करना, तो एक आधा विकेट तो इनको मिल सकता है, लेकिन जिस तरह से सामने वाली टीम की बल्लेबाजी है ना वो तो भाई पिटाई तो करने वाली है। तो जो नई गेंदबाजी है ना इनकी विकेट तो इनको मिलेगा लेकिन पिटाई हो सकती है। तो साइका इसहाक से थोड़ा सा आप बच के रहें। सेम कहानी सोनम यादव की भी हो सकती है, सोनम यादव की भी नब्ज चलेगी, पिच बैटिंग के लिए बढ़िया, सामने वाली टीम की बल्लेबाजी काफ़ी ज़्यादा जबरदस्त है, मैं मानता हूँ सोनम यादव काफ़ी टैलेंटेड है, तो विकेट इनको भी एक आधा मिल जाएगा, लेकिन सामने वाली टीम किसी ना किसी जो नए गेंदबाज है ना इन पर दबाव बनाएगी, इनके सामने रन बनाने की कोशिश करेगी, तो इन दोनों की भी पिटाई होगी। तो I think in Saika Ishaque और सोनम यादव से भी ना हमें आज की इस मैच में बच के रहना चाहिए। बाकी दोस्तों जो मुझे लगता है कि पॉसिबल Playing 11 होगी उन सभी प्लेयर्स के बारे में मैंने एनालिसिस कर ली, बता दिया, लेकिन मैं बोलूँगा मेरा Telegram ज्वाइन कर लो, क्योंकि जो मैंने Playing 11 आपके लिए बना के दिए इसमें से दो चार खिलाड़ी ऊपर नीचे हो सकते हैं, और मैंने जितने स्क्वाड में प्लेयर है ना सबकी एनालिसिस करके बैठा हूँ, क्योंकि सबकी एनालिसिस मैंने तो कर ली है, लेकिन उस सभी खिलाड़ी जितने स्क्वाड में सभी प्लेयर्स के बारे में बताने का मतलब है वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो वो बेवजह ना टाइम की बर्बादी हो जाएगी। तो इंपॉर्टेंट क्या होता है आपके लिए ज़बरदस्त टीम बनाना। फिलहाल मैंने आपके लिए ज़बरदस्त टीम बना दी, ये मेरी रही ज़बरदस्त टीम जो कि मैंने सभी एनालिसिस करने के बाद बनाई है, लेकिन इसमें से एक आध दो प्लेयर ऊपर नीचे हो सकते हैं, मैं अभी आपको बता देता हूं। इसलिए मैं बोल रहा था कि आप ना मेरा Telegram जरूर ज्वाइन करें। वैसे भी जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया वो काफ़ी ज़्यादा फायदे में है। अगर आपको भी सभी मैचों में फायदे में रहना तो भाई साहब मेरा Telegram ज्वाइन कर डाले। बस एक चीज़ का ध्यान देना, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पर बहुत ही ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए, तो इधर उधर और कहीं से मेरा Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने के बाद फ़ायदा क्या होगा, जो फाइनल टीम होगी इस मैच की या इस मैच की जो दो तीन टीम होगी, मैच स्टार्ट होने के 20-25 मिनट पहले आपको मेरे Telegram पे मिल जाएगी। तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाओ, Telegram की लिंक मिलेगी, बस वहीं से ज्वाइन कर डाले। तो भाई लोग आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि वुमेन प्रीमियर लीग के सारे मैचों को ना हम यहीं पे कवर करने वाले हैं, सारे मैचों के बारे में जानने वाले हैं, fantastic cricket A to Z सब कुछ आपको यहाँ पे मिलने वाला है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantasy pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.